Hello dear students, today we start geography new chapter India climates. यानी हमारा जो ये चैप्टर है जहाँ पर हम इंडिया के जो क्लाइमेट जो स्ट्रक्चर है, क्लाइमेट्स के बारे में हमें यहाँ स्टडी करेंगे। इससे पहले हमने जो इंडिया का जो लोकेशंस है, देन इसके जो फिजिकल डिविजन्स है उसके बारे में हमने ऑलरेडी स्टडी कर लिया है। अब ये जो चैप्टर है वहाँ पर हम इंडिया के जो क्लाइमेटिक जो कंडीशंस है, कहाँ पर किस टाइप का जो इंडिया में क्लाइमेट होता है उसके बारे में स्टडी करेंगे। सो, यहाँ हमारा जो क्लाइमेट्स के बारे में बात करते हैं, स्टडी स्टार्ट करते हैं तो जो दो मेजर पॉइंट आता है, एक जो है आपका वेदर, एक जो पॉइंट आता है आपका वेदर, देन एक आता है आपका क्लाइमेट। ये जो दो मेन जो पॉइंट्स है, दो मेन जो चीज़ें हमें देखने को मिलता है। सो, हम इसी से आगे बढ़ते हैं कि आखिर वेदर और क्लाइमेट क्या होता है, क्या दोनों में डिफरेंसेस है, क्या सेम है, क्योंकि जनरली हम दोनों को सेम मान लेते हैं। So when you, you get home today, remember to watch the news on television. At the end of the news you will notice that the news reader give the weather report of that that and the weather forecast for the next days. Means generally news चैनलों में पहले जनरली ज़्यादा होता था, आपके न्यूज़ चैनलों में ये चीज़ नहीं होता है। बट जो क्या होता था कि जो वेदर जैसे न्यूज़ चैनल देखते थे तो जो लास्ट में होता था वहाँ पर कुछ जो पर्टिकुलर जो सिटीज़ है वहाँ के जो वेदर अपडेट है वो दिए जाते हैं। अब जो जनरली जो कहीं का भी वेदर है हम मोबाइल में देख लेते हैं, हमारा जो गूगल वेदर है उसके माध्यम से हमें पता चल जाता है। सो टेली का जो अपडेट है कि यहाँ पर जो टेम्परेचर कितना था, कहाँ पर बारिश होने की संभावना है, इस जो प्लेस पर कल टेम्परेचर कितना रहेगा, ये सब जो जानकारी है हमें न्यूज़ में वेदर के न्यूज़ है उसके माध्यम से मिलता था। So what do people mean when they talk of the weather. अब हम वेदर की बात करें तो उसका मतलब लोग क्या समझते हैं। So weather is the daily status of the atmosphere is describe the temperature, wind speed and direction and the amount of precipitations in a place on a particular day or over a few days. Means अब यहाँ पर क्या चीज़ हुआ कि जो हम वेदर की बात करें तो वेदर जो है एटमॉस्फेयर का जो डेली जो स्टेटस है, यानी डेली का जो कंडीशंस है, डे वाइज जो कंडीशंस होता है किसका, हमारे वेदर का, हमारे एटमॉस्फेयर का, उसको हम वेदर्स के रूप में कहते हैं। और यहाँ पर जो क्या होता है कि इसमें जो टेम्परेचर है या फिर जो विंड स्पीड है, विंड का जो डायरेक्शन है और जो अमाउंट ऑफ प्रेसिपिटेशंस मीन्स आपका जो बारिश हुआ, ड्यू जो आपके जो रेनफॉल्स हैं या फिर आपके जो स्नोफॉल्स, तो ये जो हमारे प्रेसिपिटेशंस के फॉर्म्स में आते हैं। सो इनके डेली का डे, डे टू डे जो स्टेटस होता है उसको कहा जाता है weather. Then look out of the window and see what the weather is like. The weather could be hot or cold, cloudy or windy, sunny or wet. Means आप जनरली जो हमने यहाँ पर बात किया वेदर की हम बात करते हैं तो वेदर में आपका जो टेम्परेचर, प्रेसिपिटेशंस की हम बात करते हैं, विंड स्पीड है, विंड डायरेक्शन है, इन सभी को शामिल किया जाता है। और जब हम अपने विंडो से हम घरों से बाहर देखते हैं सो हमें जो वो जो वेदर का कंडीशंस है वो नज़र आता है कि आज बहुत ज़्यादा धूप कर रहा है, मीन्स आज का जो टेम्परेचर है बहुत हॉट है, आज बहुत सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग हमने देखा बहुत ठंड था, तो ये जो ठंडा वेदर चल, ठंड का जो सीजन हमारे साइड चल रहा है, वेदर जो बहुत क्या रहा, ठंडा रहा, ऐसा कहेंगे। क्लाइमेट जो है ठंडा रहा ऐसा नहीं बोलेंगे, आज का जो वेदर है वो बहुत ही क्या रहा, ठंडा। देन नेक्स्ट जो आता है आपका climate. So climate on the other hand it is the average weather in a place over more than 30 years. Means आपका वेदर है वो डे टू डे है, फ्यू डेज का जो कंडीशन होता है, बट जो क्लाइमेट है वो वेदर का जो लॉन्ग टाइम का जो कंडीशंस होता है, जो 30 इयर्स या फिर उससे भी ज़्यादा का टाइम पीरियड होता है, उसके अकॉर्डिंग टू वहाँ का जो क्लाइमेट है वो डिसाइड होता है। Then climate refer to the long term average weather pattern of a region, while weather describe the short term state of the atmosphere. The weather of a place often change unexpectedly during the course of day. Means generally क्या कहा गया कि जो वेदर है वो लॉन्ग पैटर्न होता, सॉरी जो क्लाइमेट है वो वेदर का लॉन्ग पैटर्न होते हैं, यानी बहुत सालों तक जहाँ पर जो वेदर एक समान से रहते हैं उसी के अकॉर्डिंग टू वहाँ का क्लाइमेट है वो डिसाइड हो जाता है। जैसे आप, अ, हमारे डेजर्ट एरिया में चले जाएंगे, थार डेजर्ट है, आपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा जो गुजरात और राजस्थान के एरिया है, तो राजस्थान का जो एरिया मेन एरिया आता है, तो वहाँ पर देखोगे तो वहाँ पर सालों से हमेशा गर्मी पड़ती है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हाई होता है, तो वहाँ पर जो क्लाइमेट है वो क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा हॉट होता है। बट आप कोस्टल एरियाज में चले जाएंगे, जैसे आप विशाखापट्टनम चले गए, सो वहाँ पर ना बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है ना बहुत ज़्यादा ठंडी, तो वहाँ पर मॉडरेट जो टेम्परेचर है वो हमें देखने को मिलता है। सो वही चीज़ बताया कि जो आपका कई जो जगह है, प्लेस है, वहाँ पर क्लाइमेट है वो चेंज होते रहता है, बट आप जनरली आपका वेदर है वो चेंज होता है, बट जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो लगभग सेम रहता है। Then climate is usually describe as equable और एक्सट्रीम, ट्रॉपिकल और टेम्परेट।
Etcetera. For example, let us see the differences between two major types of climate, equable and extreme. Means यहाँ पर दो चीज़ वही बताया गया है कि जो जैसे मैंने आप थोड़ा देर पहले आपको डील किया कि जो क्लाइमेट होता है यहाँ पर इक्वेलेबल है या फिर एक्सट्रीम कहीं कहीं पर, जैसे हम मैंने अभी थार डेजर्ट का एग्जांपल दिया, सो वहाँ पर हमने जो देखा था कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, हॉट होता है वहाँ का, तो वो वहाँ पर एक्सट्रीम बट इक्वलेबल, जैसे मैंने मैं हम्म, आपका विशाखापट्टनम का एग्जांपल दिया, वहाँ पर कोस्टल एरिया होने के कारण से ना ज़्यादा बहुत ठंडी होती है, विंटर में ना ठंड पड़ती है ना समर में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है। बट आप जो डेजर्ट एरिया में चले जाए, कोल्ड डेजर्ट हमारा जो लद्दाख वाला जो रीजन है वहाँ पर चले जाएंगे, हिमालय रीजन में, तो वहाँ बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, बर्फबारी होता है। थार डेजर्ट चले जाए वहाँ पर बहुत ज़्यादा दिन के समय बहुत ज़्यादा गर्म और रात में बहुत ज़्यादा ठंडी होता है। तो ये जो एक्सट्रीम जो कंडीशन है आपके डेजर्ट एरिया, चाहे वो कोल्ड डेजर्ट हो चाहे वो हॉट डेजर्ट हो, बट आपका जो कोस्टल एरियाज है वहाँ पर ना तो ज़्यादा कोल्ड होता है ना ही ज़्यादा हॉट होता है। सो, इसी चीज़ों को यहाँ पर डील किया गया है कि चेन्नई और मुंबई का एग्जाम्पल दिया है मैंने आपको, विशाखापट्टनम का एग्जाम्पल दे दिया। लैंड लॉक जो रीजन दिल्ली हरियाणा की बात किया गया है, जहाँ पर ठंड में बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है और गर्मी में बहुत ज़्यादा गर्मी का एहसास होता है। देन अब यहाँ पर नेक्स्ट जो पॉइंट आता है कि the climate of a region has a strong influence on the people who live there. Means जिस रीजन में जिस टाइप का जो क्लाइमेट होता है वहाँ पर लोगों का जो रहन सहन है, उसका जो लाइफ है वो इफेक्ट होता है, उसको इन्फ्लुएंस करता है। कैसे? सो, हम यहाँ पर देखेंगे तो climate also control the soil, vegetations and animal life of a regions. The way very lifestyle of, uh, the people, their food habits, clothing and types of shelter is determined by the climate of place. Means climate है वो सिर्फ लोगों का पैटर्न, लोगों को इफेक्ट नहीं डालता, वहाँ पर जो वेजिटेशंस होते हैं, पेड़ पौधे हैं, उसको भी इफेक्ट डालता है। साथ ही साथ वहाँ पर आप दे-, देखेंगे तो जीव जंतु है, वहाँ पर जो सॉइल है उसको भी इफेक्ट डालता है। जैसे हम बात करें कि जो आपका जो हाई माउंटेन रीजन में चले जाएंगे तो वहाँ पर जो कोनीफेरस जो ट्रीज़ है, यानी जो जो ट्रीज़ क्या होते हैं उसके पत्ते जो है ऐसे झुके हुए वाले जो डालियाँ जो झुकी होती है, कोन बनाते हुए जो ट्रीज़ होते हैं, तो ये कहलाता है आपका कोनीफेरस ट्रीज़। जहाँ पर डेजर्ट एरिया, आपका जो डेजर्ट एरिया वहाँ पर चले जाएंगे तो आपको जो कटीली झाड़ियाँ हैं वो मिलेगी, वहाँ पर वेजिटेशन है वो बहुत ही लेस अमाउंट्स में होते हैं, बहुत कम अमाउंट्स में होते हैं।
सो, और वहाँ पर उसी टाइप्स के एनिमल्स भी पाए जाएँगे। देन आपका जो ह्यूमंस की बात करें तो ह्यूमंस का जो फूड हैबिट्स है, उसका जो क्लॉथिंग है, उसका जो रहने का जो शेल्टर घर का है, वो भी क्लाइमेट पर इफेक्ट करता है। जैसे आप कोस्टल एरियाज में चले जाएँगे या फिर आपका जो रिवर बेसिन एरियाज में, रिवर के किनारे वाले एरिया में चले जाएँगे तो वहाँ का जो फूड हैबिट है वो मछलियों वाला होता है। जहाँ जिस एरिया में आप जा जाके देखेंगे जहाँ पर ज़्यादा प्रोडक्शन होता है राइस का, तो वहाँ पर जो फूड हैबिट्स है उसमें राइस जो है वो इन्वॉल्व होते हैं। आप राजस्थान और आपके गुजरात का जो डेजर्ट एरिया वहाँ पर जाएंगे तो वहाँ पर जो लोगों का जो डाइट है, वहाँ पर जो ठंडा पेय पदार्थ है वो ज़्यादा वहाँ पर दूध, दही, जो मक्खन है, बटर, वो सब खाना प्रेफर करते हैं। सो फूड हैबिट साथ ही साथ जो उनके जो क्लॉथिंग है वो उसी के अकॉर्डिंग होते हैं। देन उनका जो घर भी है, जैसे आपका जो जहाँ पर स्नोफॉल होता है, बर्फबारी होता है, वहाँ पर जो छत, पक्के जो छत, ऐसे वाले छत बना देंगे तो वहाँ पर पूरा क्या हो जाएगा, स्नो जो है स्टोर हो जाएगा। बट उसके जो वहाँ पर जो छत जो बनाए जाते हैं वो क्या होते हैं, ढाल वाले होते हैं, ताकि जब बर्फबारी हो तो वो जो बर्फ़ है वो नीचे ढल जाए। So climate also influence the natural resources of country. This is turn determines the occupation of the economic activities of that country. Means आपके जो क्लाइमेट है वो नेचुरल में आपके जो आ, हमारा रिसोर्सेज है उसको भी इफेक्ट डालता है, और नेचुरल रिसोर्सेज यहाँ पर अवेलेबल है वहाँ पर आपके जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है वो भी इन्फ्लुएंस होता है। जहाँ पर ज़्यादा नेचुरल वेजिटेशन पाए जाएंगे, नेचुरल जो रिसोर्सेज अवेलेबल है वहाँ पर जनरली आप देखेंगे तो ह्यूमंस ज़्यादा रहना पसंद करते हैं। सो, ये जो कुछ जो क्लाइमेट के जो फैक्टर्स थे उसके बारे में हमने देखा। अब जो नेक्स्ट जो बात करें तो जो नेक्स्ट जो आता है कि there are various factor that affect the climate of place, the major factors, मतलब कुछ जो बहुत सारे ऐसे जो फैक्टर्स हैं जिसके कारण से किसी पर्टिकुलर जो प्लेस है उसका क्लाइमेट इफेक्ट होता है। तो यहाँ पर जो लैटिट्यूड्स मीन्स हमने जो इससे पहले ग्लोब स्टडी किया, वहाँ पर जो ग्लोब है सो वहाँ पर दो, एक हॉरिजॉन्टल और एक जो है वर्टिकल लाइंस के बारे में हमने स्टडी किया था। तो जो लैटिट्यूड्स और ये लॉन्गिट्यूड्स वही होता है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस। तो इसके बारे में तो उससे जैसे जैसे हम लैटिट्यूड्स हाई लैटिट्यूड्स में जाते जाते ऊंचाई की ओर जाते जीरो डिग्री से 90 डिग्री की ओर, तो वहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि क्या होने लगता है, सन जो लाइट्स है वो ये ज़ीरो डिग्री, देन यहाँ से हम ऊपर की ओर जाते जाएँगे तो यहाँ पर आपका जो 90 डिग्री हो जाता है जिसको नॉर्थ पोल कहा गया है, यहाँ पर साउथ में आप देखेंगे तो साउथ पोल। सो ये ज़ीरो टू 90 डिग्री होता है, तो इधर आप ऊपर की ओर जाते जाएँगे या फिर नीचे की ओर जाएँगे, यानी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में या फिर साउदर्न जो हेमिस्फीयर में, तो जो टेम्परेचर है वो कम होते जाता है क्योंकि जो सन रेज हैं वो इस एरिया में तिरछा पड़ता है। देन नेक्स्ट जो आता है डिस्टेंस फ्रॉम द सी, जो आपका जो डिस्टेंस है किससे, सी से, यानी समुद्र से जो दूरी, जैसे हमने अभी कोस्टल एरियाज़ के बारे में बताया, समुद्र तटीय जो एरियाज़ है वहाँ पर ना ज़्यादा गर्मी होता है ना ज़्यादा ठंडा होता है, क्योंकि जो लैंड ब्रिज सी ब्रिज के बारे में आप लोग स्टडी किए हैं, सो उसका जो इफेक्ट्स है नहीं पड़े हैं, तो आगे के क्लासेस में हम देखेंगे। तो ठंडी गर्म हवाओं के कारण से कोस्टल एरियाज़ में उतना ज़्यादा एक्सट्रीम कंडीशन नहीं होता है, मॉडरेट टेम्परेचर होता है। एल्टीट्यूड्स की बात किया गया तो अल्टीट्यूड्स में आप देखेंगे तो ऊंचाई के साथ कोई भी प्लेस में हम जाएँगे तो सॉरी जो अल्टीट्यूड्स के अकॉर्डिंग टू यानी ऊंचाई के साथ ही साथ हम देखते हैं तो क्या होने लगता है, टेम्परेचर है डाउन होने लगता है, कम होने लगता है। जिससे इसी कारण से आप माउंटेन जो हायर जो माउंटेन रीजन्स में जाएँगे तो वहाँ पर वो माउंटेन है आइस से कवर्ड होता है। एटमॉस आपका जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर और विंड्स की बात किया गया है सो वो भी इफेक्ट डालता है, जहाँ पर आपका एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर है ठंडा, जहाँ पर हवा ठंडा होता है वहाँ पर प्रेशर ज़्यादा होता है, और जहाँ पर हवा गर्म होता है वहाँ पर प्रेशर कम होता है। विंड जो हवा बहने वाली जो हवा है उसको विंड कहा जाता है। सो ये भी जो है कहीं किसी भी पर्टिकुलर एरिया है उसका जो क्लाइमेट है उसको इफेक्ट डालता है। देन अपर एयर करेंट्स यानी जो ऊपरी जो हवाएँ जो चलती है जिसको जेट स्ट्रीम, आपके इसके बारे में जो नेक्स्ट जो क्लासेस है वहाँ पर और डिटेल स्टडी करेंगे। देन यहाँ पर एक और पॉइंट रिलीफ, माउंटेन और हिल्स है। मैंने जैसे थोड़े से पहले बताया कि जो एल्टीट्यूड यानी ऊंचाई के साथ हमारा जो टेम्परेचर है वो क्या होने लगता है, कम होने लगता है। सो माउंटेन और हाई जो माउंटेन एरियाज, हिल जो एरियाज है वहाँ पर टेम्परेचर कम होता है। So the world is divided into number of climatic regions. You will learn about them in detail in your next classes. Climatically India fall in the monsoon Asia region of the world. Means अब यहाँ पर बात आया कि जो क्लाइमेट है उसको वर्ल्ड को जो अलग अलग क्लाइमेटिक रीजन्स में डिवाइड किया गया, तो इसके बारे में हम जो नेक्स्ट जो क्लासेस है वहाँ पर और डिटेल स्टडी करेंगे। इंडिया के जो क्लाइमेटिक रीजन्स की बात किया जाए तो जो वर्ल्ड में वो जो मानसून एशिया रीजन है वहाँ पर शामिल किया जाता है। सो, ये इंडिया के आपके कुछ जो बेसिक्स जो क्लाइमेट और वेदर्स के बारे में। नेक्स्ट जो क्लास होगा हम वहाँ पर देखेंगे the climate of India. So okay, thank you.